स्टूडेंट्स, हमने पिछली वीडियो में ध्वनि कविता का अध्ययन किया था। मैंने आपको ये कविता समझाई थी और उस पर आधारित तीन काव्यांश बताए थे और उससे संबंधित प्रश्न उत्तर आपको लिखने के लिए दिए थे। आज मैं उन प्रश्नों के उत्तर आपको एक बारी बता रही हूँ। अगर आपका कोई प्रश्न, किसी प्रश्न का उत्तर गलत है तो आप उसे देख लेना। प्रथम काव्यांश था, अभी ना होगा मेरा अंत, अभी अभी ही तो आया है मेरे मन में मृदुल वसंत, अभी न होगा मेरा अंत। इस पर आधारित तीन प्रश्न उत्तर थे। प्रथम प्रश्न क्या है, कवि क्या कहना चाहता है? कवि कहना चाहता है कि अभी अभी उसके मन में वसंत आया है, अर्थात उनके हृदय में नवीन उत्साह का संचार हुआ है। अभी तो उन्हें इस संसार के लिए बहुत कुछ करना है, अभी उनका अंत नहीं हो सकता। दूसरा क्वेश्चन था इस काव्यांश का, मन में मृदुल वसंत के माध्यम से क्या कहा गया है? इसका उत्तर है, मन में मृदुल वसंत के माध्यम से कवि ने कहा है कि उसके वन रूपी मन में अभी नए नए विचार उत्पन्न होने शुरू हुए हैं। उसका उसका उत्साह उसे बहुत कुछ करने के लिए प्रेरित कर रहा है। तीसरा क्वेश्चन था इस काव्यांश का, कवि का नाम व कविता का नाम लिखें। कवि का नाम है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और कविता का नाम है ध्वनि। काव्यांश सेकंड जो था वो था, हरे हरे ये पात, डालियाँ कलियाँ कोमल गात, मैं ही अपना स्वप्न मृदुल कर फेरूंगा निद्रित कलियों पर जगह एक प्रत्यूष मनोहर। इस काव्यांश से आधारित प्रश्न उत्तर में पहला प्रश्न था, हरे हरे पात, डालियाँ, कलियाँ और कोमल गात क्या है? इसका आंसर है, कवि के अनुसार हरे हरे पात, डालियाँ, कलियाँ और कोमल गात उसके कोमल भाव हैं, अर्थात उसके कोमल विचार हैं। उसके मन में नए भाव दूसरों को सुख प्रदान कर सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, कवि किसे नवजीवन प्रदान करना चाहता है? इसका आंसर है, कवि अपने भावों और विचारों को नवजीवन प्रदान करना चाहता है जिससे वे दूसरों को सुख दे सके। इसके बाद तीसरा क्वेश्चन है, प्रत्यूष मनोहर से क्या तात्पर्य है? प्रत्यूष मैंने आपको बताया था प्रभात, और मनोहर क्या होता है? मन को जीत लेने वाला। इसके आधार पर इसका आंसर है, प्रत्यूष मनोहर से तात्पर्य है मन को जीत लेने वाला। प्रभात जिस तरह प्रातः सभी के मन को सुख और ताजगी देती है, उसी तरह कवि भी अपनी कविता से सभी को सुख देना चाहता है। तीसरा काव्यांश था, तीसरे काव्यांश में लाइनें थी, पुष्प पुष्प से तंद्रालस लालसा खींच लूँगा मैं, अपने नव जीवन का अमृत सहर्ष सींच दूँगा मैं, द्वार दिखा दूँगा फिर उनको, है मेरे वे जहाँ अनंत, अभी ना होगा मेरा अंत। इस पर आधारित जो प्रश्न है पहला, कवि पुष्प पुष्प कहकर किसका आलस्य दूर करना चाहता है? कवि पुष्प पुष्प कहकर, आंसर में लिखना है, कवि पुष्प पुष्प कहकर प्रत्येक नवयुवक के जीवन से आलस्य दूर करना चाहता है। सेकंड क्वेश्चन है इसका, कवि अभी किसे नहीं पाना चाहता और क्यों? इसका उत्तर है, कवि अपनी, अभी अपने अंत को नहीं पाना चाहता क्योंकि अभी उसे दूसरों को सुख और प्रसन्नता प्रदान करनी है। इसका तीसरा क्वेश्चन है, कवि में क्या उदय हुआ है? आंसर है इसका, कवि के हृदय में नई उमंग और उत्साह का भाव जागृत हुआ है, मतलब उदय हुआ है। ये तीनों काव्यांश के प्रश्न उत्तर मैंने आपको बताए हैं। जो ती, तीनों काव्यांश हैं उनके प्रश्नों के उत्तर मैंने आप सभी को बताए हैं। आपने ये अब एक बारी टैली करने हैं कि आपके, आपने किसी प्रश्न का उत्तर गलत तो नहीं लिखा। इसके बाद अब हम।